हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, आज डिस्कस करेंगे इंडियन पीनल कोड के अंदर ऐसे दो मेजर ऑफेंसेस के बारे में जिनके बीच का डिफरेंस समझने में लॉ स्टूडेंट्स को तो छोड़िए, प्रैक्टिसिंग लॉयर्स के भी पसीने छूट जाते हैं। Culpable Homicide और Murder के बीच का डिफरेंस समझेंगे। देखिए, इन दोनों ऑफेंसेस के बीच का डिफरेंस समझने में अक्सर लॉ स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है, लेकिन ये चैनल है किस लिए? आपके वही डाउट्स क्लियर करने के लिए। सो, एक एक चीज़ को बारीकी से देखेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सो, दोनों ही ऑफेंसेस के रिगार्डिंग मैंने यहाँ कुछ पॉइंट्स मेंशन किए हैं जिनके बेसिस पे इनका डिफरेंशिएशन हम दिखाएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं Culpable Homicide का अगर हम पहला पॉइंट पढ़ते हैं, causing death of a person. Murder का पहला पॉइंट अगर पढ़ते हैं, causing death of a person. एक चीज़ आप समझ लीजिए, चाहे Culpable Homicide का ऑफेंस हो या Murder का ऑफेंस हो, यहाँ पर्सन की डेथ कॉज ज़रूर होगी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आते हैं सेकंड पॉइंट पे जो कि है इंटेंशन। ये सेकंड पॉइंट जो Culpable Homicide का है वो सिंपली ये कहता है इंटेंशन ऑफ कॉजिंग डेथ। और Murder का अगर हम सेकंड पॉइंट पढ़े तो इंटेंशन ऑफ कॉजिंग डेथ, इसमें भी इंटेंशन, इसमें भी इंटेंशन, तो डिफरेंस कहाँ हुआ? देखिए, अगर कोई भी ऐसा एक्ट है जो कि इंटेंशनली किया गया है और उस एक्ट से किसी पर्सन की डेथ कॉज हो रही है तो ये माना जाएगा वो एक्ट है Murder का। लेकिन अब आप बोलेंगे कि Culpable Homicide में भी तो इंटेंशन का जिक्र है। देखिए, इंटेंशन से किया गया कोई भी एक्ट अगर किसी पर्सन की जान ले लेता है सर्टेन सिचुएशंस में तो वो Culpable Homicide हो जाएगा। अगर सिर्फ इन सिचुएशंस में कोई पर्सन इंटेंशनली ऐसा एक्ट करता है जो कि कॉज कर लेता है डेथ किसी और पर्सन की, तो वो बन जाएगा Culpable Homicide, वो Murder नहीं होगा। लेकिन इन सब सिचुएशंस को छोड़ के अगर कोई भी ऐसा एक्ट है जो कि किया गया है इंटेंशनली और उससे किसी पर्सन की डेथ कॉज हो रही है, तो यहाँ पे वो एक्ट बन जाएगा Murder. कहने का मतलब ये, अगर ये सारी सिचुएशन फुलफिल हो जाती है, अगर किसी एक्ट को इंटेंशनली किया गया है और उस एक्ट से किसी पर्सन की डेथ कॉज हो जाती है, तो यहाँ पे वो चीज़ बन जाएगी Culpable Homicide. और अगर ये सारी सिचुएशंस फुलफिल नहीं होती तो वो ही एक्ट बन जाएगा Murder. सबसे पहली चीज़ अगर हम इसमें देखें प्राइवेट डिफेंस, जैसा कि हम सब जानते हैं कि अगर प्राइवेट डिफेंस में की गई कोई भी ऐसा एक्ट जो कि एक पर्सन कर रहा है इंटेंशनली और उससे किसी पर्सन की डेथ कॉज हो रही है, तो यहाँ पे ये चीज़ कही जाएगी कि वो एक्ट Culpable Homicide है, Murder नहीं है। प्रोवोकेशन भी यही चीज़ कहता है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए ए ने बी को कुछ गलत बोल दिया, बी ने सडनली चेयर उठा के ए के सर पे मार दी और यहाँ पे ऑन the spot ए की डेथ हो जाती है। तो यहाँ ये माना जाएगा कि जो बी ने एक्ट किया है इंटेंशनली और जो यहाँ ए की डेथ कॉज हुई है वो हुई है प्रोवोकेशन की वजह से, तो ये चीज़ कवर होगी Culpable Homicide not amounting to Murder. इस चीज़ को Murder नहीं माना जाएगा, इस चीज़ को माना जाएगा Culpable Homicide. तीसरा पॉइंट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइज ऑफ लीगल पावर। अगर कोई भी पर्सन एक्सरसाइज कर रहा है अपनी लीगल पावर में और उसी चीज़ के चलते किसी पर्सन की डेथ कॉज हो जाती है, तो यहाँ पे तब भी ये माना जाएगा कि वो चीज़ कवर होगी under Culpable Homicide not Murder. एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। मान लीजिए एक पुलिस ऑफिसर है, वो एक क्रिमिनल के पीछे भाग रहा है, उस क्रिमिनल को वो पैर पे गोली मारना चाहता है, लेकिन गलती से उस क्रिमिनल के लग जाती है यहाँ सर पे गोली और ऑन the spot उस क्रिमिनल की डेथ हो जाती है।
तो कहीं ना कहीं वो पुलिस ऑफिसर का जो एक्ट है वो फॉल करेगा अंडर Culpable Homicide, Murder के अंदर वो एक्ट फॉल नहीं करेगा, क्योंकि ये चीज़ तब हुई थी जब वो पुलिस ऑफिसर एक्सरसाइज कर रहा था अपनी लीगल पावर को, उसके पास एक अथॉरिटी थी जिसके अकॉर्डिंग वो ऐसा कर रहा था, तो ये चीज़ Culpable Homicide के अंदर फॉल होगी। एब्सेंस ऑफ प्रीमेडिटेशन भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर कोई भी ऐसा एक्ट है जो कि इंटेंशनली किया जा रहा है और जिससे दूसरे पर्सन की डेथ कॉज हो सकती है, और वो एक ऐसा एक्ट है जिसमें सोची समझी साजिश नहीं है, तो ये चीज़ कवर होगी अंडर Culpable Homicide, Murder नहीं होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था प्रोवोकेशन के केस में कि ए ने बी को कुछ गलत बोला, बी ने झट से वहां चेयर उठा के मार दी। अगर बी चेयर उठा के ना मारता, बी यहाँ पे तीन चार दिन की प्लानिंग करता, फिर ए के ऊपर वो कोई ऐसा एक्शन करता जिससे ए की डेथ हो जाती, तब ये चीज़ आती प्रेजेंट ऑफ प्रीमेडिटेशन के अंदर। लेकिन यहाँ पे जब प्रीमेडिटेशन, जब सोची समझी साजिश शामिल ही नहीं है, तब ये चीज़ कवर होगी अंडर Culpable Homicide में। और लास्ट में आता है कंसेंट। कंसेंट का मतलब सिंपली ये होता है एक पर्टिकुलर एज ऑफ मेजॉरिटी जब एक पर्सन अटेन कर लेता है और वो जब खुद कंसेंटेड होता है कि मेरी डेथ कॉज हो जानी चाहिए, किसी पर्सन को कहता है कि मेरी जान ले लो, तब भी जो पर्सन यहाँ उसकी डेथ कॉज कर रहा होगा वो कवर होगा under Culpable Homicide, not Murder. और ये जो सारे कंटेंट्स है ये आते हैं एक्सेप्शंस टू Murder के केस में। मतलब इन सारे सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए जो भी पर्सन यहाँ पे इंटेंशनली कोई ऐसा एक्ट करेगा जिससे सामने वाले की डेथ कॉज हो पाए, तो वो पर्सन कन्विक्ट होगा under Culpable Homicide, not Murder. Murder के अंदर कन्विक्ट नहीं होगा वो, वो होगा ऑफेंस ऑफ Culpable Homicide के अंदर कन्विक्ट। सो कहने का मतलब यहाँ यही है कि दोनों पॉइंट्स में इंटेंशन भले ही शामिल है, लेकिन इंटेंशन जब की जाती है कुछ ऐसी सिचुएशंस में जो कि मैंने आपको बताई हैं, प्रोवोकेशन हो गई, प्राइवेट डिफेंस हो गया, एक्सरसाइज ऑफ लीगल पावर्स, अगर उन सिचुएशन में इंटेंशनली कोई एक्ट किया जाता है जिससे किसी पर्सन की डेथ कॉज हो जाती है, तब वो ऑफेंस बन जाएगा Culpable Homicide का। अगर उन सिचुएशंस में नहीं होती ये चीज़, तब वो चीज़ बन जाएगी Murder. तो अगर मैं इंटेंशन की बात करूं तो सारा खेल यहाँ पे इन सिचुएशंस का ही है। इन सिचुएशंस को याद रखना, इन एक्सेप्शंस को याद रखना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो बात कर लेते हैं थर्ड पॉइंट की। सो Culpable Homicide का थर्ड पॉइंट कहता है कि intention of causing bodily injury likely to cause death. यहाँ पे लाइकली वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पे ऑफेंडर कुछ ऐसी इंटेंशन रखता है जिसके अकॉर्डिंग वो कुछ ऐसी इंजरीज देना चाहता है विक्टिम को, जिस इंजरीज से विक्टिम की डेथ हो जाए। यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर Murder के थर्ड पॉइंट पे आते हैं हम, intention of causing bodily injury as offender knows which is likely cause the death of other person. यहाँ ये जो ऑफेंडर नोज है, ये कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको खासकर आप ध्यान से समझिएगा। सो इसका मतलब समझ लेते हैं, ऑफेंडर कुछ ऐसी इंटेंशन रखता है जिसके अकॉर्डिंग वो कोई ऐसी बॉडीली इंजरी देना चाहता है विक्टिम को, और ऑफेंडर ये जानता है कि अगर उसने कोई ऐसी बॉडीली इंजरी दी विक्टिम को जिससे विक्टिम की यहाँ जान जा सकती है।
तो एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि ऑफेंडर को नहीं पता था Culpable Homicide के केस में कि अगर वो कोई बॉडीली इंजरी ऐसी देगा विक्टिम को जिससे उसकी जान जा सकती है, लेकिन Murder में ये चीज़ शामिल थी। इस चीज़ को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए ए एक पर्सन है, उसके हाथ में एक हॉकी स्टिक है, उसने अटैक किया बी की चेस्ट पे। बी का कुछ टाइम पहले यहाँ पे चेस्ट का ऑपरेशन हुआ है, लेकिन ए को ये नहीं पता कि बी के चेस्ट का ऑपरेशन हुआ है, फिर भी ए ने अटैक कर दिया बी की चेस्ट पे और बी की डेथ हो जाती है। तो ये चीज़ कवर होगी Culpable Homicide में, क्योंकि यहाँ पे ऑफेंडर बॉडीली इंजरी तो दे रहा है विक्टिम को, लेकिन उसे ये नहीं पता कि उस बॉडीली इंजरी से उसकी डेथ हो सकती है। इंटेंशनली सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन ऑफेंडर नोज जैसा कॉन्सेप्ट Culpable Homicide में नहीं है। वहीं अगर हम Murder में देखें तो अगर ए ये जानता है कि बी की चेस्ट का ऑपरेशन हुआ है, फिर भी वो हॉकी स्टिक से बी की चेस्ट पे अटैक करता है, तब ये केस फॉल होगा अंडर Murder, क्योंकि यहाँ पे ऑफेंडर जानता है कि अगर वो हॉकी स्टिक बी की चेस्ट पे मारेगा तो उससे कहीं ना कहीं उसकी डेथ हो जाएगी, उसकी डेथ एक्सेलरेट हो जाएगी। तो ये चीज़ कवर होगी अंडर ऑफेंस ऑफ Murder में। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। ये जो थर्ड पॉइंट है ये one of the most important point है इस कंटेक्स्ट में। देखिए ऑफेंडर जो है वो बॉडीली इंजरी दोनों ऑफेंसेस में दे रहा है, Culpable Homicide में भी दे रहा है, Murder में भी दे रहा है, लेकिन यहाँ पे मेन डिफरेंस इस चीज़ को निकल के आता है कि ऑफेंडर को पता कब है कि उस इंजरी से उस पर्सन की जान जा सकती है। तो यहाँ Murder के कॉलम में ये चीज़ स्पेसिफाई है कि अगर ऑफेंडर कोई ऐसी बॉडीली इंजरी दे देता है विक्टिम को जिसके बारे में ऑफेंडर को ये पता है कि अगर मैं ऐसी बॉडीली इंजरी विक्टिम को दूँगा तो विक्टिम की जान चली जाएगी, अगर ये चीज़ होती है तो वो सिचुएशन फॉल करेगी under the offence of Murder में। अगर ऑफेंडर इस बारे में नहीं जानता कि कोई ऐसी बॉडीली इंजरी जो वो देने वाला है विक्टिम को और जिससे विक्टिम की जान जा सकती है, अगर ऑफेंडर को उस इंजरी के बारे में नहीं पता तो यहाँ ये चीज़ फॉल करेगी under, under the offence of Culpable Homicide में। ये जो थर्ड पॉइंट है ये कहीं ना कहीं स्पेसिफाई करता है डिग्री ऑफ इंटेंशन ऑफेंडर की, कि ऑफेंडर कितनी डिग्री ऑफ इंटेंशन से यहाँ पे विक्टिम की डेथ कॉज करना चाहता है। अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो ऑफेंडर कितना डेस्परेट है विक्टिम की जान लेने में, ये चीज़ यहाँ देखी जाती है। ये जो डिग्री ऑफ इंटेंशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। यहाँ बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। सो फोर्थ पॉइंट यहाँ पे ये कहता है knowledge of an act that likely to cause death. Culpable Homicide का फोर्थ पॉइंट सिंपली ये कहता है कि एक ऑफेंडर एक किसी पर्टिकुलर एक्ट के बारे में कुछ ऐसी नॉलेज रखता है जिस एक्ट के करने से यहाँ विक्टिम की जान जा सकती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम Murder के कॉलम में जाएँ तो knowledge of an act done sufficient dangerous to cause death. यहाँ जो ऑफेंडर है वो किसी पर्टिकुलर एक्ट की कुछ ऐसी नॉलेज रखता है जो एक्ट सफिशिएंट है, जो एक्ट काफ़ी है किसी की जान लेने में। यहाँ ये जो लाइकली वर्ड है और सफिशिएंट डेंजरस वर्ड है, यही मेन डिफरेंस क्रिएट करते हैं दोनों ऑफेंसेस के बीच में। सो, इस चीज़ को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने एक सिनेरियो क्रिएट किया है जिसमें मैंने दो केसेस दिखाए हैं। पहले केस की अगर हम बात करें, ये है ऑफेंडर इस केस में और ये है विक्टिम इस केस में। मान लीजिए फर्स्ट केस में ऑफेंडर ने अटैक किया विक्टिम को विद अ ब्लंट नाइफ, खोटे चाकू से अटैक किया।
और उसी सेकंड केस में यहाँ ऑफेंडर ने अटैक किया विक्टिम को with a sharp knife. So अब आप खुद बताइए, ब्लंट नाइफ और शार्प नाइफ में से कौन सी सिचुएशन में नाइफ ऐसा है जो कि सफिशिएंट डेंजरस है विक्टिम की डेथ कॉज करने में? ऑब्वियस सी बात है शार्प नाइफ ज़्यादा सफिशिएंट डेंजरस है, शार्प नाइफ ज़्यादा केपेबल है किसी की डेथ कॉज करने के लिए। सो यहाँ ऑफेंडर को नॉलेज थी कि वो एक पर्टिकुलर एक्ट करेगा जो कि एक्ट था ब्लंट नाइफ से अटैक करने का, तो उससे विक्टिम की डेथ हो जाएगी। लेकिन सेकंड केस में विक्टिम को नॉलेज थी कि वो एक ऐसा पर्टिकुलर एक्ट करेगा जो कि सफिशिएंट डेंजरस होगा विक्टिम की जान लेने में, और यहाँ पे सफिशिएंट डेंजरस को इंश्योर करता है शार्प नाइफ। देखिए डेथ ब्लंट नाइफ से भी हो सकती है, लेकिन शार्प नाइफ ज़्यादा केपेबल है किसी की डेथ कॉज करने के लिए। सो ये जो फोर्थ पॉइंट है वो इंश्योर करता है degree of probability of death. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब ये है कि किस सिचुएशन में जो विक्टिम की डेथ है उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, उसकी आशंका ज़्यादा होती है। ये फोर्थ पॉइंट वो चीज़ इंश्योर करता है। और अगर हम इस केस में देखें तो विक्टिम की कौन सी केस में degree of probability of death ज़्यादा होगी? ऑब्वियसली बात है शार्प नाइफ के केस में, क्योंकि शार्प नाइफ ज़्यादा केपेबल है यहाँ पे विक्टिम की डेथ कॉज करने में। और कहीं ना कहीं इस सिचुएशन में ये जो नाइफ के अटैक का एक्ट है ये शो करता है ऑफेंडर की degree of intention. Sharp knife के केस में higher degree of intention ensure करता है ये offender against victim in comparison with the blunt knife. So यहाँ दोनों ऑफेंसेस के बीच का जो मेन डिफरेंस है उसका एसेंस अगर हम निकाल के देखें तो सिंपली यही चीज़ स्पेसिफाई होती है कि जो Murder है वो इंश्योर करता है हायर डिग्री ऑफ इंटेंशन। जो भी पर्सन यहाँ Murder कमिट कर रहा होता है वो एक हायर डिग्री ऑफ इंटेंशन रखता है। अगर मैं आपको लेमन लैंग्वेज में बताऊं तो जो भी पर्सन यहाँ Murder कमिट कर रहा होगा वो ज़्यादा डेस्परेट होगा विक्टिम की डेथ कॉज करने के लिए। लेकिन यही चीज़ Culpable Homicide में प्रेजेंट नहीं होगी, क्योंकि Culpable Homicide में एक लेसर डिग्री ऑफ इंटेंशन रखता है ऑफेंडर अगेंस्ट विक्टिम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और अगर हम सेकंड चीज़ की बात करें तो Murder में higher degree of probability of death होती है। देखिए ऑब्वियस सी बात है, जब एक हायर डिग्री ऑफ इंटेंशन होगी, जब एक पर्सन ज़्यादा डेस्परेट होगा दूसरे पर्सन की जान लेने में, तो जो दूसरे पर्सन की जो ऑफेंडर जान ले रहा है उसकी भी प्रोबेबिलिटी ऑफ डेथ हाई हो जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था इस केस में अगर ये person higher degree of intention रखता है इस पर्सन की जान लेने में, तो इस पर्सन की जो मृत्यु की आशंका है वो भी बढ़ जाएगी। ऑब्वियस सी बात है, जब ये पर्सन इस पर्सन को शार्प नाइफ से अटैक करेगा तो इसकी इंटेंशन हाई होगी और इसकी degree of probability of death high होगी। वहीं पे अगर हम Culpable Homicide की बात करें तो जब इस पर्सन ने ब्लंट नाइफ से अटैक किया था इस पर्सन को, तो ये कहीं ना कहीं एक लेसर डिग्री ऑफ इंटेंशन लेके चलता है अगेंस्ट विक्टिम, और इस विक्टिम की जो डेथ की प्रोबेबिलिटी होती है वो मच लोअर होती है in comparison with the Murder. So mainly ये चार पॉइंट्स हैं जो कि इन दोनों ऑफेंसेस के बीच के डिफरेंस के बारे में बात करते हैं। देखिए अब सारी चीज़ों के बारे में हमने बात तो कर ली, लेकिन लगे हाथ इन दोनों ऑफेंसेस की पनिशमेंट के बारे में भी बात कर लेते हैं। अगर कोई भी पर्सन चार्ज होता है under Section 302 of Indian Penal Code में, जो कि बात करता है पनिशमेंट फॉर Murder को लेके, तो यहाँ पे उस पर्सन को डेथ पेनल्टी दी जा सकती है, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ तक दी जा सकती है। और तो और उस पर्सन को, जो पर्सन यहाँ Murder कमिट कर रहा है, उसको डेथ पेनल्टी और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ के साथ साथ फाइन भी देना पड़ सकता है। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर हम देखें, कोई भी पर्सन अगर चार्ज होता है under the offence of culpable homicide तो वो बुक होगा under section 304 of Indian Penal Code में, जो कि बात करता है punishment for culpable homicide not amounting to murder के बारे में। कोई भी पर्सन अगर Culpable Homicide कमिट कर देता है तो उसको पनिश किया जाएगा इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ के लिए, और मिनिमम पनिशमेंट Culpable Homicide में है टेन ईयर्स की, दस साल की मिनिमम इम्प्रिजनमेंट है, जो कि एक्सटेंड हो सकती है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ के लिए, उम्र कैद तक हो सकती है। और उस पर्सन को फाइन भी देना पड़ सकता है जो पर्सन यहाँ पे कमिट कर रहा है Culpable Homicide की प्रैक्टिस को। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो, ये डिफरेंस जितना सिंपल हो सकता था मैंने उतना सिंपल रखने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है आज के आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे और जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.